कंप्लीट साल का अगर टर्नओवर देखें तो एसी फार्म में ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा होगा, डबल होगा।
हम्म। इसमें भैया फैन कितना लगा है इधर?
इसमें ग्यारह फैन लगे हैं, ग्यारह फैन बड़े फैन लगे हैं बैसठ इंच के, और आठ फैन इसमें जो है वो छत्तीस इंच के लगे हुए हैं।
हाँ।
ये तीन सौ बाई पचास फीट है जी, बाईस हज़ार बर्ड आते हैं इसमें।
अच्छा। हाँ।
बीच बीच में ऐसी फार्म वाले के पास यहाँ जाता हूँ घूमने मित्रों के यहाँ, तो उनको सबको सलाह देता हूँ कि दो रखिए आप। ये एक सिस्टम है जो देसी कोई भी मिस्त्री बना लेगा, कोई भी कुछ कर लेगा।
हाँ।
आप जब कभी आओगे तो यहाँ बता देगा कितने बार ट्रिप हुआ है लाइन।
अच्छा, वहां से डायरेक्ट पंप आता है यहाँ?
डायरेक्ट पंप आता है, दाना यहाँ लाने की ज़रूरत नहीं है, एक बोरी भी।
हाँ। हाँ। तो इससे पानी गिरता है?
पानी गिरता है वो गर्मी के समय में, टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए पानी गिरता है।
अच्छा। ये अगर Ec Poultry Farm डायरेक्ट बनाने हैं तब कितना खर्चा बैठता है?
पाँच हज़ार का अगर फार्म है आपका, ओपन फार्म है, उसको आप कन्वर्ट करते हैं, है ना, तो वो आपको नौ हज़ार बर्ड पलेगा।
हम्म। हम्म। नमस्कार दोस्तों, मैं omprakash ausar, आप हमारे चैनल पर महासमुंद और बागबाहरा सीरीज देख रहे हैं और महासमुंद और बागबाहरा सीरीज के दरमियान हम एक poultry farm विजिट करा रहे हैं और इस poultry farm से अलग-अलग विषयों पर आपको जानकारी दे रहे हैं। आ, जैसे कि हमने जानकारी दिया कि ओपन poultry farm को Ec Poultry Farm पे कैसे कन्वर्ट करा सकते हैं, उसका क्या बेनिफिट है। इसी के साथ बताया कि Ec Poultry Farm हो या ओपन poultry farm हो, उसमें मुर्गियों को के चूजों को गर्म करने के लिए किस तरीके से मुर्गी के बीट का इस्तेमाल किया जा सकता है, ये भी समझाया। और इस वीडियो पर समझाने जा रहे हैं कि किस तरीके से Ec Poultry Farm बना सकते हैं, यानी कि कंप्लीट ईसी फार्म आपको हम समझाने जा रहे हैं। फार्म का क्या नाम है सर
मंजुलता पोल्ट्री फार्म,
और जगह की हम बात करें तो जगह कौन सी है?
Kusmi Bagbahara, Mahasamund, Chhattisgarh.
Chhattisgarh. ये एड्रेस है, कुसमी गांव है, बागबाहरा ब्लॉक है, जिला महासमुंद है, छत्तीसगढ़ है, ये एड्रेस है। और ये कितने कैपेसिटी का है टोटल आपका जो फार्म है?
टोटल कन्वर्टेड और फुल एसी करके पचास हज़ार बर्ड का है।
पचास हजार बढ़ गए। कितने बड़े जगह पे बना होगा?
टोटल जगह मेरा ये सात एकड़ का प्लाट है, हाँ, जिसमें से वो वन थर्ड में ही फार्म है, बाकी सब लैंड खाली है।
हम्म। और आपका शुभ नाम?
Yeswant patel,
Yeswant patel जी हैं। और Yeswant patel जी के वीडियो आज से लगभग तीन साल पहले हमने राज्योत्सव से किया था, जिसमें रोस्टर बनाने की मशीन वो दिखा रहे थे, है ना। और क्या नाम से सर वो?
यश इंजीनियरिंग के नाम से।
यश इंजीनियरिंग के नाम से भाई साहब का फर्म है, जहाँ पे रोस्टर बनाया जा सकता है, बनाया जाता है वो, और बाकी जगहों पे सेल करते हैं। राज्योत्सव पे लगा था तो हमने दिखाया। तो चलिए इस वीडियो पर हम दिखाने जा रहे हैं कि इसी सेट कैसे बना सकते हैं, ये आपको डिटेल के साथ समझाएं। लेकिन उससे पहले कहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे इस तरीके के वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। अगर ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लें। सर, आ, सबसे पहले एक बात समझाइए कि Ec poultry farm की ज़रूरत क्यों पड़ी है?
जी। एक्चुअल में वाता इसका जो इसी है इन्वायरमेंट कंट्रोल सिस्टम, ये एसी नहीं है जो घर में एसी इस्तेमाल होता है वैसा नहीं है, ये एसी इन्वायरमेंट कंट्रोल सिस्टम के हिसाब से इसको एसी का नाम दिया गया है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो साल में जो है वो छः लाख सात लाख निकलते हैं, छः शिफ्ट छः शिफ्ट सात शिफ्ट इसमें मुर्गी के चूजे डाल के निकाल सकते हैं।
हाँ।
उसमें हर बैच का जो है वो मौसम अलग अलग होता है। हमारे यहाँ जैसे चार मौसम है, चार मौसम में चार फिर अलग है, आठ मौसम हो जाते हैं, है ना, एक ऊपर एक नीचे करके।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो हर मौसम का अपना अपना वो होता है, है ना, बेनिफिट होता है और नुकसान होता है, दोनों होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस उसको देखते हुए जो है इसी फॉर्म जो है वो उसमें बेस्ट सोल्यूशन है।
हम्म।
तो उसमें काफ़ी हद तक टेम्परेचर को कंट्रोल किया जा सकता है।
हम्म।
गर्मी के दिनों में ठंडा किया जा सकता है, ठंडा के दिनों में गर्मी किया जा सकता है, बहुत आसान तरीका से, क्योंकि ये कंप्लीट जैसा आप देख रहे हैं कंप्लीट कवर है, पैक है, दीवार में बना हुआ है या उसमें त्रिपाल में अपन ढक के रखे हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसमें क्या होता है, टेम्परेचर बनाना भी आसान है, टेम्परेचर निकालना भी वहाँ से ज़्यादा, मतलब हीट निकालना वहाँ से ज़्यादा आसान है।
हम्म।
तो उसको ठंडी के दिनों में गर्मी करना आसान होता है इस सिस्टम में, और ठंडी के दिनों में गर्मी करना आसान होता है, गर्मी के दिनों में ठंडी करना भी आसान होता है, क्योंकि वो दीवार पैक होता है, खुले में नहीं पॉसिबल नहीं होता है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो यही है, इस यही कारण था कि इसी फार्म की ज़रूरत पड़ी है।
अब हम बेनिफिट पे बात करते हैं।
हम्म, हम्म।
Ec poultry farm में ऐसा क्या बेनिफिट है जो ओपन poultry farm पे नहीं है?
इसमें वो एक तो ये जगह जस्ट आधा लगता है, है ना, उतना ही जगह में आपको पाँच हज़ार बर्ड में दस हज़ार पल जाएगा, नौ हज़ार पलेगा, है ना, नौ हज़ार पलेगा।
हम्म। हम्म।
दस हज़ार के अगर मतलब पाँच हज़ार का अगर फार्म है आपका, ओपन फार्म है, उसको आप कन्वर्ट करते हैं, है ना, तो वो आपको नौ हज़ार बर्ड पलेगा।
हम्म। हम्म। तो ओपन में कितना एक मुर्गी की कितना साइज चाहिए रहता है?
मुर्गी साइज़ तो आज मार्केट साइज़ दो किलो से कम में कोई लेता नहीं है।
नहीं नहीं, मैं बोल रहा हूँ जगह की बात कर रहा हूँ।
One point five, one point seven open में, इसमें zero point five, zero point seven, zero point nine, हाँ से कम, हाँ जी,
और इसमें zero point zero. अच्छा, मतलब एक फीट, एक स्क्वायर फीट से नीचे आ गया ये, और वो एक स्क्वायर फीट से ऊपर चला गया, इसीलिए मुर्गियों की क्वांटिटी वहाँ घट गई, यहाँ पे बढ़ गई।
हाँ डेढ़ स्क्वायर फीट से ऊपर बढ़ गई, बढ़ गई जी।
ठीक है सर, ये बेनिफिट है।
हाँ,
इसके अलावा और क्या बेनिफिट है जो हम्म,
भूसा उतना ही लगना है, आदमी उतना ही लगना है आपको,
हम्म, बिजली बिजली थोड़ा ज़्यादा लगना।
बिजली बिजली ज़्यादा लगना है, बिजली बहुत ज़्यादा लगना है इसमें, बहुत ज़्यादा बिजली लगना है, बिजली के ऊपर ही पूरा चलना है।
हाँ, हाँ। हाँ, मतलब आदमी का हो गया, भूसा का हो गया, ये पैसा सेम लगने हैं दोनों पे, लेकिन मुर्गियों की क्वांटिटी बढ़ जा रही है और फार्म आपका उतना ही बड़ा है।
हाँ हाँ, क्वांटिटी बढ़ जा रही है। हाँ हाँ, फार्म उतना ही बड़ा है। और फार्म में मेन बात होता है कि अ, ये फार्म में ऐसा नहीं है कि आप इसको अ, फार्म खोल दिए, मुर्गी फार्म खोल दिए, कोई नौकर चला लेगा, नहीं, दाना नौकर डालेगा, पानी नौकर पिलाएगा, लेकिन फार्म फार्मिंग तो खुद किसान करता है, वही फार्म सक्सेस होता है, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो अगर चाहेगा कि मैं पैसा लगा दूं और फार्मिंग हो जाएगा, वो नहीं चलेगा, वो किसानी के काम में नहीं आता।
वो किसानी के काम में ही नहीं आता है।
किसानी खुद से करना पड़ता है, बोदे गेहूं चल दे गेहूं वाला नहीं चलता।
मतलब किसान ऐसा होता है सर कि आ, किसान जानता है कि मेरे खेत पे कितना भोग है और किस खेत में कहाँ पे भोग है और कहाँ के भोग से कहाँ पानी निकलता है, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ, पानी निकल रहा है, हाँ,
और ये भोग नया हो गया, भोग कहने का मतलब मुही या सांप जो है वो कभी-कभी छेद कर देता है बिल, और खेत का पानी दूसरे में चला जाता है।
वही छेद बिल, हाँ, किसान
वो किसान जानता है कि ये वाले खेत में इतना भोग है, ये भोग एक्स्ट्रा हो गया है, और जो वो जानेगा वही किसानी कर सा-, कर सकता है।
इतना बिल्कुल वही किसानी करेगा, बिल्कुल सर, इससे नहीं होगा।
ऐसा नहीं हो सकता कि मैं बाहर बैठे रहूंगा और नौकर के भरोसे हो जाएगा।
नहीं नहीं नहीं, कभी खेती नहीं हो सकता, इसीलिए poultry farm में फार्मिंग भी नहीं हो सकता। आप मान के चलिए,
हाँ, एक एक से भी छत्तीसगढ़ी में कहावत है, बो दिस गहू चल दिस कहू, पॉसिबल नहीं है।
चल दिस ये पॉसिबल नहीं होगा इसमें। तो इसमें क्या है ना, देखो बर्ड चूजा या मुर्गी जो होगी वो तो आपको बताएगी नहीं मेरे को क्या परेशानी है।
हाँ।
नौकर अगर आप बताए वो कर देंगे, लेकिन उसको आपको समझना है, सेंस करना है आपको, क्योंकि ये जीव है ये, तो उसको सेंस करके आपको उसके समस्या को समाधान करना है तुरंत।
हम्म। हाँ। हाँ। तुरंत। हम्म।
और इसके बाद टाइम नहीं है, टाइम नहीं है।
हम्म। हम्म।
इसका जो कंप्लीट हम एज देखें तो चालीस दिन का जो एज है वो हम हम लोग का चालीस साल है।
हम्म। हम्म।
उतने दिन में उसको हम जो एक दिन में गलती करते हैं, दूसरा दिन इफेक्ट दिखता है इसमें पोल्ट्री में, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम आज गलत काम किए रहते हैं, है ना, शारीरिक रूप से खान पान में गलती किए रहते हैं, वो हम जाके पाँच साल में दिखता है मनुष्य के शरीर में।
हम्म। हम्म। मतलब वहाँ टाइम तेज चल रहा है।
टाइम इनका बहुत फास्ट चल रहा है, इनका एक दिन में दस साल का भर हो जा रहा है।
हाँ ठीक, तो आपको उसी हिसाब से चलने पड़ेंगे, उसी की स्पीड में।
उस हिसाब को आपको फास्ट देना पड़ेगा। अगर कुछ बीमारी दिखा तो फट से तुरंत सोल्यूशन देना पड़ेगा। अगर कुछ कीचड़ दिख, दिख रहा है, कीचड़ दिख रहा है, कीचड़ से गैस बनेगा, फट से उसको हटवाना है, है ना।
हम्म।
दाना अगर सही नहीं मिल पा रहा है उसको तो दीजिए दाना उसको प्रॉपर। वहाँ पे पानी नहीं पहुँच रहा है तो पानी पहुँच पाइए उसको। तो वो मालिक को घूमना पड़ेगा, और घूमने के लिए कैपिट जगह कम से कम हो उतना अच्छा।
हम्म।
कितना जगह घूम पाओगे? मैं जैसे आप देख रहे हो पचास हज़ार का फार्म है, मैं हर कोने में रोज़ नहीं पहुँच पाता हूँ। तो वो अगर पचास फार्म अगर ओपन फार्म होता तो इससे डबल एरिया में होता, तो डबल एरिया में तो और नहीं पहुँच पाता मैं,
हम्म। हम्म।
तो इतना बड़ा चौदह हो जाता है ना।
सात के बजाय चौदह हो जाता। हम्म।
तो वो पॉसिबल नहीं हो पाता है हर बर्ड के पास पहुंच पाना।
हम्म।
तो वो आपका कोशिश ये रहना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा आप राउंड लगा सकें, ज़्यादा से ज़्यादा बर्ड के पास पहुंच सकें और उसका सुख दुख आप समझ सकें, तो ही आप उसको अच्छी फार्मिंग कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
उसको अगर परेशानी है तो वो ग्रोथ कहाँ करेगा फिर, वो बहुत सेंसिटिव है वो, तो उसको उसकी परेशानी को आपको समझना है।
हम्म। हम्म। तो होगा।
परेश हाँ हाँ वो बीमारी में कन्वर्ट होने से पहले, मतलब ज़्यादा लॉस होने से पहले, आज जैसे मॉर्टेलिटी आज हो गया, पाँच मॉर्टेलिटी हो गया तब तो ठीक है, कल अचानक से दस मॉर्टेलिटी हो गया तो क्यों हो गया मॉर्टेलिटी, आपको खोजना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसको खोज के उसको पहले उसको निवारण करना है, तब जाके कल नहीं तो पंद्रह होना है।
हम्म।
पाँच सामान्य है, दस हो गया, आप कल ध्यान नहीं दिए तो पंद्रह से बीस होने का है वो।
हम्म। इसी को कहते होंगे क्या उड़ती चिड़िया के पंख गिन लेना।
हाँ हाँ तो आपको करना पड़ेगा, करना पड़ेगा।
<laughs> ये चिड़िया उड़ती नहीं है लेकिन पंख गिनना पड़ेगा ना।
जी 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 सर, बिल्कुल सर।
ठीक है, तो हवाओं के रुख आपको पहचानने पड़े पड़ेंगे।
हाँ। पहचानने पड़ेंगे, समझ समझना पड़ेगा।
हाँ, उसकी भाषा आपको समझनी पड़ेगी कि क्या प्रॉब्लम उसमें हो रहा है और वो क्या कह रहा है आपसे।
हाँ, क्या प्रॉब्लम, हाँ जी जी सही, राइट है।
वो जब रोज उसके पास जाएंगे, उससे मिलते रहेंगे, तो उसकी एक एक एक्टिविटी पर आपकी नज़र रहेगी।
हाँ हाँ, आपको नज़र रहेगी बिल्कुल।
चाहे आप कोई भी काम कर ले, खेती कर ले, इंजीनियरिंग कर ले, हर चीज़ कर ले, आपको मशीन बताती है, मुर्गियां बताती, खेत बताता है, सारी चीज़ें बोलती हैं।
जो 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 मशीन भी बोलती है, मशीन भी बोलती है, है ना, पौधे भी बोलते हैं, आपको समझने की ज़रूरत है।
आप समझना सीखो, समझने की जरूरत है, और जो समझेगा वो सक्सेस होगा।
बिल्कुल सर
ठीक है सर, तो ये बेनिफिट हो गया।
जी।
पैसे पे अगर हम बात करें तो पैसे पे इसी का बेनिफिट और ओपन के बेनिफिट पे क्या अंतर है?
देखिए बेनिफिट भी अगर देखा जाए, सीजनली अगर देखें तो सीजनली अगर देखें तो ओपन फार्म ये फार्म सेम सेम है सीजन में देखें, लेकिन कंप्लीट साल का अगर टर्नओवर देखें तो एसी फार्म में ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा होगा, डबल होगा।
हम्म। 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 तो इंक
सीजन में क्या होता है कि इसमें छः सीजन निकलता है नॉर्मली, तो छः सीजन में से आ, अगर मौसम आपके अच्छा रहा, अनुरूप रहा, तो हो सकता है छः के छः आपके हो जाएं, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं रहा तो तीन आपके, तीन तीन माइनस तीन प्लस, ऐसा चलता है।
हम्म। हम्म।
ओपन फार्म मतलब अभी तक वैसे ही चलता था।
हम्म।
एसी फार्म में ये देखने को नहीं मिला है कि वो जितना भी कम गिरेगा, है ना, अगर विशेष एक्सीडेंट ना हो, जैसे बिजली या ट्रांसफार्मर ट्रांसफार्मर ख़राब हो जाना, एकदम से ट्रांसफार्मर ख़राब हो गया तो फिर जैसे मैं पिछले बार नागपुर में था, ट्रांसफार्मर ख़राब हो गया तो मेरे चौबीस घंटे में नया ट्रांसफार्मर लगाना पड़ा, चौबीस घंटे में ट्रांसफार्मर लग पाया, और मैं हूँ तब चौबीस घंटे में ट्रांसफार्मर लग पाया।
हम्म। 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 हम्म।
मैंने नहीं लगता कि सब किसान चौबीस घंटे में ट्रांसफार्मर लगा पाएंगे, और तब तक पूरे चौबीस घंटा जो है वो जनरेटर चलते रहा है।
हम्म।
और जनरेटर दो रखे हैं, एक गर्म हो रहा है तो दूसरा चालू करो अगर ज़रूरत पड़ता है तो, नहीं तो वो चौबीस घंटा एक भी चला लेता है, अच्छा कंडीशन का है।
कितने कैपेसिटी का जनरेटर है?
जनरेटर मेरा बैसठ पॉइंट फाइव का है, दो जनरेटर हैं, तो एक अगर बाई चांस कुछ हो जाता है तो दूसरा तैयार रहता है,
मतलब ये कह सकते हैं कि फ्लॉक की कंटिन्यूटी की आ, एक तरीके में आ, रहती है इसी फार्म डालने से कि उसका बेनिफिट आपको मिलेगा।
बराबर बराबर मिलते रहेगा, है ना।
ठीक है।
उसमें खर्चा थोड़ा ज़्यादा होगा गर्मी के दिनों में, है ना, तो थोड़ा सा प्रॉफिट भी ज़्यादा होता है गर्मी के दिनों में।
हम्म। हम्म। ठीक, अभी हम डिजाइन को समझते हैं सर। चलिए, इसमें भैया फैन कितना लगा है इधर?
इसमें ग्यारह फैन लगे हैं, ग्यारह फैन बड़े फैन लगे हैं बैसठ इंच के, और आठ फैन इसमें जो है वो छत्तीस इंच के लगे हुए हैं।
हाँ। अच्छा, तो ये सारा डिजाइन कंपनी का ही डिसाइड होता है।
हाँ हाँ, कंपनी का डिज़ाइन है, कहाँ क्या लगना है क्या क्या है, सब कंपनी का डिज़ाइन है।
तो इसकी लंबाई चौड़ाई की हम बात करें तो?
ये तीन सौ बाई पचास फीट है जी, बाईस हज़ार बर्ड आते हैं इसमें।
अच्छा, हाँ, ये साइज है।
हाँ,
हाइट कितना होगा?
हाइट साढ़े आठ फीट है।
साढ़े आठ फीट है, ठीक है।
हाँ।
आ, लेकिन आ, बाकी इसी फार्म जो मैं देखा हूँ और इसमें एक अंतर है, आ, ये चीज़ और ये पंखा ये आ, अलग दिख रहा है, और साथ में एक चीज़ और, और अलग दिख रहा है, ये जो तिरपाल वाला सेक्शन है ये भी अलग दिख रहा है, तो ये ज़रा समझाइए।
हम्म। हम्म। जी। जी जी जी। ये त्रिपाल वाला मेरा है, मेरा तिगड़ा में उसमें।
अच्छा। हाँ।
ये एक्चुअल में क्या है कि हमको शुरू में डर लगा रहता है कि आ, अगर बाय the way कुछ हो जाता है, एक्सीडेंटल हो जाता है तो कैसे करेंगे।
हाँ। हम्म।
तो इसके लिए मैं एक अपने डर के हिसाब से लगाया हूँ कि ये त्रिपाल हम फाड़ देंगे, यहाँ से वो वेंटिलेशन होगा कुछ देर के लिए।
कठिन परिस्थितियां पैदा हुई तब, जैसे ट्रांसफार्मर उड़ गया, जैसे बता रहे थे।
कठिन परिस्थिति में, हाँ, विकट परिस्थिति कुछ हो गया, ये पैनल ख़राब हो गया, कुछ हो गया, ये हो गया, तो मैं पैनल के लिए अभी मैं बता देता हूँ और देसी फार्म वाले देख रहे हैं उनको बता देता हूँ कि मैं दो सिस्टम लगाया हूँ।
हाँ।
एक मैनुअल जो मैं मैं बनाया हूँ, जो नॉर्मली हम पंप में लगाते हैं, है ना, जो पैनल स्टार्टर जो पंप में लगाते हैं वो लगा के रखा हूँ।
हाँ। अच्छा। हाँ, हाँ। हाँ।
तीन पंखे को डायरेक्ट लगा के रखा हूँ। इससे कभी कभी क्या होता है, इसका लाइन भी अलग लेके रखा हूँ, इसका एक सर्विस लाइन अलग है, इसका लाइन अलग है।
अच्छा। अच्छा।
ये केबल अगर पूरा केबल भी फॉल्ट हो जाता है या पूरा पैनल जल जाता है आपका, फिर भी मुर्गी इतने में जिंदा रह सकती है।
हाँ। वो अपने अल्टरनेटिव संसाधन पैदा करके रखे।
वो अल्टरनेटिव मैं अपने हिसाब से डिज़ाइन किया हूँ और अपने हिसाब से मैं बीच बीच में ऐसी फार्म वाले के पास यहाँ जाता हूँ घूमने मित्रों के यहाँ, तो उनको सबको सलाह देता हूँ कि दो रखिए आप।
हम्म।
बाय the way इसमें एक फ्यूज़ भी उड़ गया ना तो ये पूरा पैनल बंद हो जाता है, और पैनल बंद हो गया तो आप इसको चालू नहीं कर पाओगे, इसके पूरा सिस्टम बंद हो जाएगा।
हाँ।
ये एक सिस्टम है जो देसी कोई भी मिस्त्री बना लेगा, कोई भी कुछ कर लेगा, है ना।
हाँ।
मेन एमसीबी लगा है, स्टार्टर लगा है, इसको कुछ नहीं तो कुछ भी करके आप चालू चालू कर लेंगे पंखे को।
हाँ।
और पंखे को जिस किसी भी कंडीशन में चलना ज़रूरी है, अगर बर्ड इसमें है डला है तो, तो इसमें कोई भी फॉल्ट आता है तो एक रहने से क्या होता है कि रिस्क बना रहता है।
हम्म। हम्म।
इसमें सारा फीचर्स दिया हुआ है, अलार्म है, ये है, वो सारा फीचर्स दिया हुआ है, फिर भी लेकिन कवर किया हुआ है।
हम्म। और इसका पूरा डैशबोर्ड हमने कवर किया हुआ है। हाँ।
इसमें यहाँ तक एक चीज़ उसमें और बताना भूल गया था आपको, इसमें जैसे एक ऊपर दिया हुआ है, एक रेड लाइट दिया हुआ है, ये ये रेस्ट कर दिया उसको, तो वो एक कंप्लेन था, जो रेड लाइट ऊपर दिखा रहा था ना, इस पैनल में पता नहीं किस कारण से छोटा दिखाता है, वो उस पैनल में बड़ा दिखाता है, है ना।
हाँ। अच्छा। हाँ। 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 अच्छा।
तो उस रेड रेड कंप्लेन रहता है, आपके लिए कंप्लेन रहता है, फार्मर के लिए।
अच्छा।
आप जब कभी आओगे तो यहाँ बता देगा कितने बार ट्रिप हुआ है लाइन,
ये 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 हुआ है, देख ले।
ये रिकॉर्ड, हाँ ये हुआ दिखा किस वजह से यहाँ पे सिस्टम बंद हुआ था, वो ये आपको बता देगा।
हाँ।
आपको अपने नौकर को पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगा, नौकर सोया है क्या है उसको आपको मतलब नहीं है। आप यहाँ के देख सकते हो कि किस वजह से लाइट गोल हुआ था, फेस फेलियर हुआ था, ओवर टेम्परेचर हुआ था, शॉर्ट सर्किट हुआ था, सब चीज़ें रिकॉर्ड कर देगा और पूरा बैच का रिकॉर्ड करके रखेगा, आपको बताएगा, हाँ ये हुआ था, आप देख लो भाई, ठीक
अच्छा। और आपको बताएगा कि लिख के देगा कि ये हुआ था, आप देख लो, सुधार लो, और उसको नहीं देखते हो तुम जानो।
तुम जानो, है ना।
<laughs>
उसके बावजूद भी एक बनता है कि एक अपने पास ऑप्शनल होना चाहिए, जैसे मैं जनरेटर का बताया आपको, डीजी सेट आपके पास ऑप्शनल होना चाहिए, सेम सेम कैपेसिटी का नहीं तो कम से कम फिफ्टी परसेंट हाफ कैपेसिटी का हो, है ना, ताकि एक कुछ कारण से जल जाता है तो दूसरा आपको कम से कम खड़ा रहना चाहिए चलाने के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
हम्म।
बिजली क्या हुआ था लास्ट टाइम जो है वो लाइटिंग हुआ ऊपर से, है ना, और ट्रांसफार्मर नहीं पड़ गया, है ना, बीच बैच में, तो वो ट्रांसफार्मर नहीं पड़ गया तो कैसे करेंगे, तो जनरेटर चलना है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
अब जनरेटर चौबीस चौबीस घंटा चलना है तो किसी भी जनरेटर का हालत ख़राब हो जाना है।
हम्म।
तो वो एक तो अच्छा कंडीशन का जनरेटर रखिए पहला, तो एक कम से कम एक सपोर्टिव कंडीशन का जनरेटर रखिए।
हम्म।
दो जनरेटर तो आपको रखना ही पड़ेगा एसी फॉर्म में, और अच्छे कंडीशन का होना चाहिए।
हम्म।
हर रोज़ ज़रूरत पड़ेगा, रोज़ कम से कम दस बार बीस बार चलेगा जनरेटर। जितने बार ट्रिप होगा, दस मिनट के लिए भी लाइट गोल होगा तो आपको जनरेटर चालू हो जाएगा, दस सेकेंड में चालू होगा जनरेटर, ऑटो सिस्टम में होगा तो ठीक रहेगा।
अच्छा। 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 अच्छा, अब ये समझा दीजिए, ये ये एक नया चीज मैं देख रहा हूँ इसी का।
ये यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे दिखा, ये जो है ये एक मोटर से कंप्लीट कवर किया हुआ, जितने खिड़की लगे हर दस दस फीट में लगे हुए हैं सारे पूरे, और सब एक रोप वायर से कनेक्टेड है, एक वायर से कनेक्टेड है, है ना, इस वायर से कनेक्टेड है।
हाँ। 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 पूरे राउंड में एक ही वायर से कनेक्टेड। अच्छा, हाँ।
और ये मोटर जो है रिवर्स फॉरवर्ड मोटर लगा हुआ है वहाँ पे बीच में, सेंटर में नीला वाला जो है वो जो है रिवर्स और फॉरवर्ड करता है।
वो बीच में है ना? हाँ, हाँ। हम्म।
तो रिवर्स होता है तो बंद होता है, फॉरवर्ड जैसे ये ऐसे खींचता है इसको, ये यहाँ पे होता है, सफाई की वजह से निकल गया, ये ऐसे खींचता है इसको, ये ओपन हो गया।
अच्छा। हाँ। हाँ। अच्छा, ये एक तरीके से ओपन कर दे रहा है।
तो ओपन होने से क्या होता है कि इसमें फ्रेश हवा अंदर आता है।
हाँ। ये एक पर्दे के तरीके से है, जैसे नाटक होता था तो उसमें पर्दा लगा रहता था, पर्दा खींचने वाला खींचता था, वो काम मोटर कर रहा है और इसको ओपन कर दे रहा है।
हाँ, मोटर कर रहा है, कर लेता है और बंद भी कर लेता है, है ना।
अच्छा।
वही चालू करता है बंद करता है, उसको टाइमिंग के हिसाब से भी सेट कर सकते हैं, अमोनिया के हिसाब से भी कर सकते हैं, ह्यूमिडिटी के हिसाब से भी कर सकते हैं। उसमें टोटल फंक्शनिंग किया हुआ है, तीनों में कर सकते हैं, या तो टाइमिंग में, या ह्यूमिडिटी में, या अमोनिया पे, तीनों पे कर सकते हैं।
अच्छा। हाँ। हम्म। हम्म।
जो आपको सही लगता है कि अमोनिया होना चाहिए तो वो उसके हिसाब से सेट है वो।
हम्म।
और ये जो हवा जो अंदर लेगा
हम्म।
उसको वो वाला पंखा फेंकेगा, बाहर फेंकेगा, वो जो एग्जॉस्ट है छोटा वाला वो बाहर करेगा,
अच्छा। हम्म। हम्म।
है ना।
हाँ।
और वहां से जो हवा ले रहा है उसको ये वाला पंखा फेंकेगा,
हाँ। अच्छा, ठीक है।
है ना। देखो ये मेरे को दिखा दो, ये यहाँ से लेगा उसको ये पंखा फेंकेगा इस साइड के विंडो को, इस साइड के विंडो का पंखा उस साइड का फैन फेंकेगा, है ना।
हाँ। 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 अच्छा, हाँ, हाँ।
तो ये क्रॉस वेंटिलेशन बोलते हैं, इसको क्रॉस वेंटिलेशन सिस्टम बोलते हैं।
यहाँ से वहां जा रहा है, वहां से यहाँ आ रहा है।
हाँ, तो वो वहाँ से यहाँ आ रहा है, तो उस तरफ से हवा लेके ये इस तरफ से बाहर निकाल रहा है, इस तरफ से हवा लेके उस तरफ निकाल रहा है, तो उसमें एक तरफ से पूरा फार्म धो के निकाल दे रहा है, है ना।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
बीच कोने कोने में अमोनिया होते हैं।
हाँ।
ये होता क्या है, बड़ा फार्म होने की वजह से जो है ना फैन प्रॉपर सारे फैन नहीं चलते हैं ठंड के दिनों में।
हाँ।
गर्मी के दिनों में तो कोई दिक्कत नहीं है, ना चले तो कोई भी दिक्कत नहीं है, इसको इसको ज़रूरत नहीं है गर्मी के दिनों में मेरे हिसाब से।
हाँ।
ठंड के दिनों में क्या होता है, पंखे क्या है एक दो तीन यहाँ चलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, जितना ठंडी हो।
हाँ।
रात के ऑटो से चालू होता है, ऑटो बंद होता है।
वो भी ऑटो से चालू होता है, ऑटो से बंद होता है। और यहाँ जो टेम्परेचर गेज लगा है वो टेम्परेचर को मेंटेन कर रहा है, उस हिसाब से ये पैनल पंखा को चालू कर रहा है।
टेम्परेचर टेम्परेचर जी जी टेम्परेचर चूंकि आपका डाउन जा रहा है ठंड के दिनों में, और यहाँ गैस तो बंद नहीं है, मुर्गी गैस करेगी या बीट जो गैस से बनेगा वो कहाँ जाएगा, पंखा तो कम चल रहा है, ज़्यादा चलाओगे तो पंखा मतलब उसको सर्दी लगेगा बर्ड को, है ना।
हाँ। हाँ, हाँ। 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 हाँ, हाँ।
तो उस कंडीशन में हम पंखा चल नहीं चलाएंगे तो दिक्कत है, चलाएंगे तो दिक्कत है।
हाँ।
तो उस उस कंडीशन के लिए बेस्ट चीज़ है ये, गर्मियों के दिनों के लिए बेस्ट चीज़, सॉरी ठंड के दिनों के लिए कम पंखा चलाएंगे और गैस को हमको बाहर निकालना है, उसके लिए है ये वेंटिलेशन, क्रॉस वेंटिलेशन का सिस्टम है जी।
ठीक है, ठंड के दिनों के लिए बेस्ट। हाँ। तो ये इस तरीके से क्रॉस वेंटिलेशन दे देगा। ठीक है सर। और <clears throat> एक चीज़ ये है, ये इस फार्म पे नया दिख रहा है।
क्या चीज़ ये तार नहीं, ये सिस्टम
नहीं, ये ये खाने वाला, मैं पानी वाला देखा हूँ, ये खाने वाला।
नहीं, ये तो अभी सब में सब कंपनी दे रहे हैं और ये कॉमन है।
हाँ, अच्छा।
और क्या बोलते हैं, ये फीड का है, दाना का, इसमें दाना वहाँ पे डलता है।
हाँ। चल देख लेते हैं क्या सर?
हाँ हाँ,
चलिए वो लास्ट तक आपको लेके चलते हैं। हाँ सर, इसको समझा दीजिए।
ये दाना जो है ना, इसमें आ, ये गोडाउन है बाजू में बीस बाई बीस का, उस गोडाउन में दाना भरा होता है।
हम्म। हाँ, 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 हाँ।
एक साथ में हम तीस बोरा चालीस बोरा दाना उसमें स्टोर कर सकते हैं।
हाँ।
ऐसा ही हापर लगा हुआ, बड़ा हापर लगा हुआ है ना, तीस बोरा का, तीस बोरा चालीस बोरा जितना डालना है।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
उस हॉपर से एक ऑटोमेटिक सिस्टम में वहाँ पर चारों में जो है ना पंप करता है, डायरेक्ट पंप आता है।
अच्छा, वहां से डायरेक्ट पंप आता है यहाँ। हाँ।
दाना यहाँ लाने की ज़रूरत नहीं है, एक बोरी भी फार्म के अंदर।
हाँ, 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 हाँ।
फार्म के अंदर लाने से नुकसान ये है कि एक तो जगह ख़राब होगा, है ना, क्योंकि यहाँ पर जगह जो है वो तो मुर्गी के लिए है, हम उसको दूसरे इस्तेमाल करेंगे तो हमारा जगह का वेस्टेज होगा, क्योंकि यहाँ पर महंगा जगह है, तो उसको हम बाहर रख दिए हैं फार्म में, है ना।
हाँ, फिर वो गिरेगा। हाँ। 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 हाँ।
और यहाँ पर मॉइस्चर भी आता है, पानी का जगह है ये, तो यहाँ पर जो है ना मॉइस्चर ज़्यादा आता है, तो दाना जो है ख़राब भी होने का चांस रहता है।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो हम दाना के लिए एक बाहर अलग से गोडाउन बनाए हैं, वो कंपनी डिजाइन करी है, तो वो गोडाउन से जो है ये इस हापर को दाना पहुँच जाता है।
हाँ। हम्म।
पहले इसमें भरता है, उसके बाद उसमें भरता है, फिर उसमें भरता है, लास्ट में जाता है, जैसे भरता है सेंसर लगा हुआ बंद हो जाता है।
हम्म। हाँ, ये जितना हाइट तक उठता होगा दाना, ये समझ जाता होगा ये।
हाँ, इसको टच, यहाँ पर सेंसर लगा हुआ है उसका लास्ट वाले में, वो जैसे ही टच करता है दाने को सेंस करता है, बंद कर देता है।
हम्म। हाँ। बंद कर देता है।
उसके बाद जो है ना वो चलते रहता है, ये दाना इसे भरा गया, वो चलेगा चलेगा चलेगा, और उसके बाद फिर लास्ट, सबके लास्ट में सेंसर लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ, सब अपना अपना लाइन जैसे होता है भर जाता है, बंद कर लेते हैं अपने से।
अच्छा, ठीक है।
हम्म।
और वो वाला तो पानी क्या है, तो इसको भी ऊपर नीचे उठा सकते हैं कि?
हाँ, ये ऊपर नीचे उठाना है ना इसको, ये फर्स्ट डे चूजा है ना, पहला दिन का चूजा, वो भी खा सकता है और लास्ट तक इसी को इस्तेमाल कर सकता है।
अच्छा। हम्म। हाँ। तो इसके नीचे और कुछ सिस्टम लगता है?
हाँ, इसके नीचे प्लेट लगा हुआ है वहाँ पे, ये जो बाहर निकाल के है यहाँ पे है।
आ, कहीं पे है क्या, देख, देख सकते हैं क्या अपन?
हाँ है, है।
आ, अच्छा, वहाँ चलेंगे वो देखने, लेकिन आ, ये दिखा देते हैं।
हम्म।
ये आ, जहाँ पे आए हैं उससे समझा दूँ, वो मैं दिखाऊंगा कैसे लगेगा। ये इसको क्या बोलते हैं भैया, ये जो लगा ये कूलिंग पैड है, और ये पूरा इधर से लेके वहाँ तक लगा हुआ है।
कूलिंग पैड। हम्म, हाँ हाँ, इस फार्म में लगभग लगा हुआ डेढ़ सौ फीट लगा हुआ है।
तो इस तो इससे पानी गिरता है?
पानी गिरता है वो गर्मी के समय में, टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए पानी गिरता है, और अगर वो हवा से ही टेम्परेचर कंट्रोल हो जाता है, फ्रेश हवा से, तो पानी की ज़रूरत नहीं पड़ता है।
अच्छा। हम्म। हम्म। मतलब ये कहना है कि
पहले हवा से कंट्रोल करने की कोशिश करता है, अगर हवा से कंट्रोल नहीं हुआ तो पानी चालू कर लेता है।
हाँ। हाँ। मतलब वो वो बोलता है कि आपको पंखा चाहिए तो टेबल सीलिंग फैन का हवा ले ले जब तक काम बनता है, उससे ज़्यादा गर ज़्यादा गर्मी है तो कूलर ले लेना, <laughs> ऐसा ही बोलता है क्या?
जी जी जी, काम बनता नहीं हुआ तो फिर कूलर पे आ जाना। हाँ, ऐसा ही बोलता है, बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो जब ज़्यादा गर्मी हो जाता है तो कूलर देता है।
हाँ हाँ, स्वास्थ्य के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा तो टेबल पंखा है, है ना, जिसमें पानी नहीं डलता है।
हम्म। हाँ।
अगर वो उसमें क्या होता है, पानी जैसे चालू होता है तो बर्ड का छींक छाक चालू हो जाता है, क्योंकि इसमें डायरेक्ट जो है ना सांस में जाता है पानी, हवा में मिल के जा रहा है पानी।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ।
तो वो कम कोशिश यही करते हैं कि जितना दिन हो सके पानी चालू ना करें, है ना।
अच्छा, ज़्यादा ही टेम्परेचर होता होगा तब करते होंगे।
पंखे, हाँ, जैसे कि जैसे हम लोग का पंखा अब है, ग्यारह पंखा लगा हुआ है, ग्यारह पंखा को चालू करने की कोशिश करेंगे, ग्यारह पंखा चल के चलने के बाद भी टेम्परेचर कंट्रोल नहीं हो रहा, तब पानी डालेंगे।
हाँ। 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 अच्छा, ठीक, तो ये है। अ,
हमको क्या गर्मी के दिनों में भी हम अगर मोटरसाइकिल पे चलते हैं या कार में भी चलते हैं तो हवा लगता है तो ठंडा लगता है, मेंटेन हो जाता है, बॉडी मेंटेन हो जाता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन उसको हम अगर धीरे चलाते हैं तो मेंटेन नहीं होता है।
हम्म।
वही जो है स्पीड हवा का फ्लो देते हैं तो हो सकता है मेंटेन हो जाए, है ना।
हम्म।
अगर मेंटेन हो गया तो अच्छा है, नहीं हुआ तो फिर पानी चालू करेंगे।
हम्म।
ऐसा
अच्छा, ये है। अभी चलते हैं सर वो देखने। हाँ, ये तो नॉर्मल है कि Kaise कैसे फिटिंग होता है जरा देखना चाहूँगा मैं।
नहीं, नॉर्मल नहीं, ये ये जैसा इसमें
हाँ। हाँ, ये
ये ऐसे फिट करते हैं और इसको ये खोल देते हैं।
दबा देते हैं और इसमें दाना आता है।
हाँ, इसमें दाना गिरते रहता है, क्योंकि वो ऐसा डिजाइन किया हुआ है कि दाना ऐसे फिसल फिसल के गिरते रहता है, यहाँ भरा रहता है और ये बर्ड खाती है फिर इसको शुरू दिन में इसको टिका देते हैं नीचे, उसके बाद फिर जैसे हाइट होते जाता है मुर्गी की वैसा वैसा बढ़ा कर देते हैं।
हम्म। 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 ठीक, ये सिस्टम है, इस तरीके से चलता है।
हाँ,
आ, अभी आ, एक चीज़ मुझे समझाइए, अगर इसी पोल्ट्री फार्म डायरेक्ट बनाने हैं तब कितना खर्चा बैठता है?
इसी पोल्ट्री फार्म बनाया भी तो तीन सौ साढ़े तीन सौ पर बर्ड का खर्च आएगा।
बैठ जाता है, खर्चा आएगा। ठीक है, ये खर्चा नॉर्मल में कितना जाता होगा?
नॉर्मल फार्म में पर बर्ड का देखें तो वो वही ढाई सौ रुपया, दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपया।
ये जाता है, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा अंतर दोनों के बीच में।
हाँ, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है शुरू से बनाया तो, क्योंकि उसको चौड़ा आपको चौड़ा मिलता है, जगह ज़्यादा मिलता है। इतना जगह में ही एक्चुअल में क्या क्या खर्चा बढ़ेगा आपका। दीवार तो उतना ही लगना है, तीस फीट का करो चाहे पचास फीट का करो।
हाँ।
एक सीट का खर्चा है तो थोड़ा सा पाइप को बढ़ा देंगे, दो दो पाइप और लगेंगे, दो पाइप इधर, दो पाइप, चार पाइप और दो सीट, चार पाइप और दो सीट का खर्चा बढ़ेगा, बाकी उतना ही मिल जाना है आपको।
हाँ। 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 अच्छा।
थोड़ा इस मतलब दस परसेंट एक्स्ट्रा करोगे तो आपको जगह जस्ट डबल मिल जा रहा है।
हाँ। अच्छा सर, एक चीज़ ये तो हो गया इसके विषय पे जानकारी। एक चीज़ मैं ये समझना चाह रहा हूँ कि जैसे जब आपके पास मुर्गियाँ रहती हैं, कंटिन्यू साल भर पालते हैं?
नहीं नहीं, हाँ, साल भर पालते हैं, साल भर पालते हैं, लेकिन उसमें वही है कि वो अभी तो महीने भर तो कम से कम साफ सफाई लग जाना है।
मतलब खाली नहीं जाता आपके पास? तो कितना, कितना फ्लॉक निकलता है बताएं?
छः लाख।
छः फ्लॉक। छः फ्लॉक में किसी कंपनी के थ्रू करते हैं?
हाँ, कंपनी के थ्रू करते हैं।
कौन सी कंपनी?
पशुपति उड़ीसा बेस्ड कंपनी है जो उड़ीसा में ही काम करती है, लेकिन हम लोग बॉर्डर में करके हम लोग को दे देती है।
अच्छा, हाँ, अच्छा ठीक है। तो इसमें अगर करते हैं तो टोटल जो आपके पास कैपेसिटी है पचास हज़ार, उसमें आपका कितना खर्चा लग जाता है और कितना मिल जाता होगा?
हम्म। हम्म। पूरे पचास हज़ार में, पूरे पचास हज़ार में वही बता ना, लमसम लमसम फिफ्टी परसेंट खर्च हो जाता है।
हाँ हाँ,
दस लाख के आसपास का आता है मेरे को लगभग चेक।
अच्छा,
हाँ, लमसम दस लाख का हर बार चेक आता है मेरे को।
तो उसमें फिफ्टी परसेंट आपका लेबर चार्जेस,
फिफ्टी परसेंट लेबर हो गया, बिजली हो गया, डीजल हो गया, भूसा हो गया, है ना, उस पर खर्च हो जाता है।
हाँ हाँ, उस पर खर्चा हो जाता। ये कितने दिनों का बता रहे हैं?
एक बैच का।
एक बैच का मतलब दिन कितना जाएगा उसमें?
हाँ, चालीस दिन लमसम।
चालीस दिन में,
नहीं नहीं, पूरा कंप्लीट साठ दिन।
साठ दिन का, दो महीना कर लेते हैं, मतलब दो महीना करेंगे तो छः बार निकल आएगा।
हाँ, दो महीना कर लेते हैं अपन का। हालांकि चालीस दिन मुर्गी रहेगी, चालीस दिन पैंतालीस। हाँ,
अब लेकिन इसका बेनिफिट ये है कि आपका फार्म कभी खाली नहीं जा रहा है इसी होने के वजह से, और पाँच लाख मिल जा रहा है, यही है सर?
नहीं जा रहा है। हम्म, जी जी जी।
हाँ, आप हर साठ दिन में तो ढाई लाख रुपया कह सकते हैं अपन मंथली है, इस हिसाब से निकल आता है।
हम्म, मंथली। हाँ हाँ।
तो हम आपको दिखा रहे थे कि कैसे Ec Poultry Farm बना सकते हैं। साथ ही आपको बता दें जिन सवालों के जवाब सर से हमने उस फार्म पे ले लिए हैं कि ओपन से इसी कैसे बना सकते हैं, वो वीडियो पे ले लिए हैं। उन सवालों को हमने इसमें पूछना छोड़ दिया है। जैसे कि ये है, ये सवाल के जवाब वहां मिल जाएंगे, कंट्रोल पैनल का सवाल का जवाब सर ने वहां दिया है। तो इसमें कुछ कंफ्यूजन बाकी रह गया है तो वो वीडियो देख ले। मैं लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन पर दे दे रहा हूं, जाके आप देख सकते हैं और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। इस फार्म से हमने दो तीन वीडियो अलग से किए हुए हैं। तो धन्यवाद। मैं omprakash ausar। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर ले। धन्यवाद।